हेलो डियर एस्पिरेंट्स, तो आज हम पढ़ लेंगे कंप्यूटर का फिफ्थ लेक्चर, ठीक है। चार लेक्चर हुए हमारे, तो आज लेक्चर फाइव पढ़ लेंगे, ठीक है। तो कल के जो प्रीवियस लेक्चर हमने किया, लेक्चर फोर में हमने क्या देखा? लेक्चर फोर में हमने इनपुट डिवाइसेस देखा और आउटपुट डिवाइसेस देखे, ठीक है। सिर्फ इनके नाम देख लिए और ये भी देख लिया कि इनपुट डिवाइसेस में कुछ Pointing Devices भी है, ठीक है, Pointing Devices भी है और आउटपुट डिवाइसेस के नाम भी हमने जाना। तो आज हम इन्हीं इनपुट डिवाइसेस को हम डिटेल में पढ़ लेंगे। इनमें से हम पहले Pointing Devices उठाएंगे। पहले हम जान लेंगे कि इनपुट डिवाइस क्या होता है। मैंने आपको पहले भी बताया इनपुट डिवाइसेस क्या होता है, लेकिन अब यहाँ से हम थोड़ा डिटेल में, क्योंकि अब मैंने आपका जो सिलेबस है इनपुट डिवाइसेस और आउटपुट डिवाइसेस अलग से दिया है, ठीक है, थोड़ा इन डिटेल पढ़ने की हम कोशिश कर लेंगे आज हम, और इसके बाद Pointing Devices कर लेंगे। मेनली मैंने मतलब सारी चीज़ें आपके इस पे ए, मैंने रख दिए हैं, तमाम जो भी चीज़ें हैं Pointing Devices में, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता है इससे बाहर आपका SSB क्वेश्चन पूछ सकता है। पहले देख लो इनपुट डिवाइस क्या होता है। ये पहले भी हमने देख लिया कि इनपुट डिवाइसेस वो डिवाइसेस होते हैं जिनके थ्रू हम कंप्यूटर में डेटा फीड करते हैं। अब आपको ये याद रहा, ठीक है, बहुत बार हमने पढ़ा, अब आपको याद रहा। देखो, an input device is an electromechanical device that allows the user to feed data into computer. कोई परेशानी नहीं यहाँ पे समझने की, ठीक है। हाँ, data is entered into the main memory. जब भी हम इनपुट से डेटा इंटर करते हैं तो ये मेन मेमोरी में इंटर होता है पहले, ठीक है। और एक बात देखो, मैं भूल गया आपको यहाँ बताना, आपके सिलेबस में हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर भी दिया है, वो हमने सेकंड लेक्चर पे ही किया था, थोड़ा बहुत उस पर और भी कर लेंगे, कोई बात नहीं। लेकिन इनपुट डिवाइस क्या है आपका, हार्डवेयर है या सॉफ्टवेयर है? जिसने मेरा लेक्चर देखा होगा उसको समझ आया होगा ये क्या है, हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर। इनपुट डिवाइसेस हमारे हार्डवेयर में आएंगे, ठीक है, क्योंकि हार्डवेयर में हमने पढ़ा, हार्डवेयर में वो डिवाइसेस होते हैं जिनको हम टच कर सकते हैं, जिनकी कोई फिजिकल शेप है, ठीक है। तो इनपुट डिवाइसेस में आप देखोगे माउस, लाइट पेन, ठीक है, आज जो हम पढ़ लेंगे Pointing Devices में, तो इन सब की फिजिकल शेप है, इनको टच कर सकते हैं, तो ये हार्डवेयर में भी आएंगे, ठीक है। मैं भी इस तरह से एमसीक्यू बनेगा आपका। और देखिए, और एक बात हमें पता है, जो कंप्यूटर है हमारा, ये हमारी लैंग्वेज नहीं समझता है। ये कौन सी लैंग्वेज सम-, समझता है? कंप्यूटर मशीन लैंग्वेज समझता है, ठीक है, जैसे ज़ीरो और वन की लैंग्वेज ये समझता है। लेकिन हम यहाँ से अपनी लैंग्वेज में, नेचुरल लैंग्वेज में कंप्यूटर में फीड करते हैं डेटा। तो ये जो डेटा है, ये इंस्ट्रक्शंस है, they accept, जो हमारा इनपुट डिवाइसेस है, they accept instructions from the user. User हम है क्योंकि हम यूज़ करते हैं, ठीक है, हम यहाँ से डेटा देते हैं। सो इनपुट डिवाइसेस इंस्ट्रक्शन एक्सेप्ट करते हैं इंस्ट्रक्शंस को from the user and convert the accepted instructions, और जो एक्सेप्टेड किया इन्होंने इंस्ट्रक्शंस उन्हीं को कन्वर्ट करते हैं मशीन लैंग्वेज में। क्यों करते हैं मशीन लैंग्वेज में? ताकि हमारा कंप्यूटर समझे और कंप्यूटर इस पे प्रोसेसिंग कर लेगा, समझने के बाद प्रोसेसिंग कर लेगा। जैसे हमने इनपुट को ही दिया, मेन मेमोरी में जाता है और फिर वहाँ से कंट्रोल यूनिट, फिर प्रोसेसर में जाएगा आपका, ठीक है। तो इस तरह से काम होता है कंप्यूटर में। तो जब मशीन लैंग्वेज में चेंज हुआ, फिर आउटपुट में वो डिवाइसेस होते हैं जो हमारी लैंग्वेज में इसको कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। चलिए अब देख लेंगे, अब इनपुट डिवाइसेस बहुत पढ़ लिए हमने, क्या होता है इनपुट डिवाइस, ठीक है। Pointing devices पे आज डायरेक्टली हम आएँगे। तो कल भी मैंने आपको बताया क्या होता है pointing device. As a name signifies कि Pointing devices वो डिवाइसेस होते हैं जिन डिवाइसेस के थ्रू हम अपने पॉइंटर, हम अपने कर्सर की मूवमेंट इसको कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे आप सबने देखा होगा कंप्यूटर में वो कर्सर होता है, ठीक है, वो पॉइंटर होता है, ठीक है, जो एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट करता है, ठीक है। तो यही इसी की मूवमेंट इसको कंट्रोल करने के लिए Pointing devices को Pointing devices कहा जाता है, यानी कि यही Pointing devices इसकी मूवमेंट इसको जनरली कंट्रोल करते हैं, ठीक है। So, a pointing device is used to communicate with the computer by pointing to the locations on the monitor, ठीक है। यानी कि pointing device communicate करते हैं कंप्यूटर के साथ, यानी कि हम कंप्यूटर के साथ जब कम्युनिकेट करते हैं तो पॉइंटिंग डिवाइस जब हम यूज़ में लाते हैं कि हम मतलब कहीं पे लोकेट करते हैं कोई चीज़ को, तो उसके ऊपर कंप्यूटर प्रोसेस करता है। आपको नीचे जब हम Pointing devices पढ़ लेंगे तो अच्छे से समझ आ जाएगा किस तरह Pointing devices कंट्रोल करते हैं कर्सर की मूवमेंट्स को। सबसे देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेंगे, हम सबसे पहले माउस की बात कर लेंगे। माउस आप सब ने देखा होगा, मैंने कुछ पिक्चर्स भी यहाँ आप लोगों के लिए रखे, लास्ट पे पिक्चर्स है, ठीक है, आप यहाँ से देख सकते हो माउस को। ये है आपका माउस, ठीक है, ये माउस है, ठीक है। इसके बाद यहाँ ही देखो, क्योंकि फिर परेशानी होती है नीचे ऊपर नीचे स्क्रॉल करने में। उसके बाद आप देख लोगे लाइट पेन भी आपका पॉइंटिंग डिवाइस है, टच पैड भी आपका पॉइंटिंग डिवाइस है, ठीक है। जॉयस्टिक भी आप इस वक्त देख, चलो उसी वक्त हम देख लेंगे, ठीक है, ये चीज़ें उसी वक्त देख लेंगे। Mouse was invented by Douglas Engelbart, ठीक है। ये इन्वेंशन आपको याद रखनी है, ये आपके एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है कि किस डिवाइस को किसने इन्वेंट किया है। तो माउस मैक्सिमम मैंने हर एक की इन्वेंशन साथ साथ रखी है, डॉगलस एंजलबर्ट ने माउस को इन्वेंट किया है। अब हमने बताया क्योंकि पॉइंटिंग डिवाइस है तो क्या कर लेगा, कर्सर की मूवमेंट को स्क्रीन पे ये उसकी ही कंट्रोल कर लेगा, उसकी पोजीशन को। It is used to position the cursor on the screen. जैसे हम माउस को नीचे से हिलाते हैं, अभी आपने देखा माउस, ठीक है, माउस ऐसा कुछ होता है, ठीक है, ये लेफ्ट क्लिक है, ये सॉरी ये राइट क्लिक है, ये लेफ्ट क्लिक है, और बीच में एक स्क्रॉल व्हील होती है, वो व्हील जैसी होती है, ठीक है, सबने देखा होगा माउस।
तो it is use to position the cursor on the screen. जब हम इसको हिलाते हैं तो वो पॉइंटर, वो कर्सर हमारा जो है वो भी मूवमेंट करता है, ठीक है, वो भी मूवमेंट करता है इसकी मूवमेंट के साथ साथ, ठीक है। और एक बात, हम इससे ड्रैग भी कर सकते हैं, ड्रैग एंड ड्रॉप के लिए भी हम माउस को यूज़ में ला सकते हैं। फॉर एग्जांपल कोई चीज़, कोई फाइल, कोई फोल्डर यहाँ पे है, मुझे स्क्रीन पे यहाँ पे लाना है, ठीक है, तो मैं इसको ड्रैग करके यहाँ तक ला सकता हूँ। आप सबने ये काम किया होगा, ठीक है, ड्रैगिंग में ये भी काम आता है। उसके बाद अगर हम देख लेंगे माउस की types, there are three types of mouses. पहले पहले मैकेनिकल माउसेस हुआ करते थे, अब हम देख रहे हैं वायरलेस माउस भी आया है, ठीक है, जहां पे हमें केबल की ज़रूरत ही नहीं होती है। मैकेनिकल माउस में केबल की ज़रूरत लगती थी, ठीक है। उसके बाद ऑप्टिकल माउस भी आप देखोगे। वायरलेस माउस में क्या होता है, वायरलेस माउस में हम कंप्यूटर के साथ केबल नहीं लगाते, बल्कि क्या होता है, माउस को कोई केबल की ज़रूरत नहीं होती है जो कंप्यूटर से इसको कनेक्ट कर लेगा। ये काम करता है रेडियो वेव्स पे, वेव्स के थ्रू ही ये काम करता है, कोई केबल की ज़रूरत नहीं वायरलेस माउस के लिए, ठीक है, इसीलिए इसको कॉर्डलेस माउस भी बोला जाता है। ओके, क्लियर। हाँ, अब रहा आपका मैकेनिकल माउस, ठीक है। <clears throat> मैकेनिकल माउस, इसको रबर बॉल, बॉल माउस भी बोला जाता है, ठीक है, रबर बॉल, ठीक है। और उसके बाद यानी कि मैकेनिकली इस पे काम करते हैं हम, मैकेनिकल माउस में मैकेनिकली हम काम करते हैं, इस जैसे कि नाम से ही पता है। ऑप्टिकल माउस में क्या होता है, ऑप्टिकल माउस में सेंसर लगा होता है, लेड सेंसर लगा होता है, ठीक है। तो ये माउस की थ्री टाइप्स है। अब देख लेंगे एक्शंस ऑफ माउस, चार एक्शंस है माउस की, ठीक है। किस तरह से माउस काम करता है, किस तरह से हम, मैंने पहले ही बताया आपको कि माउस में कुछ इस तरह से शेप है, हर एक को अपना अपना फंक्शन है। ये राइट क्लिक है, ये लेफ्ट क्लिक है। क्या होता है जब हम लेफ्ट क्लिक को एक बार दबाते हैं, एक बार प्रेस करते हैं, क्या होगा जब हम राइट क्लिक को एक बार प्रेस कर लेंगे। मैं भी आपके एसएसबी के एग्जाम्स में ये बातें पूछी जाएंगी। तो देखो चार एक्शन से जनरली हम माउस के साथ चार एक्शन कर सकते हैं। क्लिक, लेफ्ट क्लिक, यानी कि जब एक क्लिक कर लेंगे, सिंगल क्लिक कर लेंगे, लेफ्ट जब सिंगल क्लिक किया उससे क्या होता है, उससे कोई भी आइटम सेलेक्ट होता है। Select is an item on the screen, आपके स्क्रीन पे कोई भी आइटम सेलेक्ट करना होगा माउस के थ्रू, तो आप क्या कर लोगे, माउस की लेफ्ट क्लिक को एक बार आप क्लिक कर लोगे, ठीक है। हाँ, अगर हम डबल क्लिक कर लेंगे, ये भी लेफ्ट डबल क्लिक है, ठीक है। जब लेफ्ट वाली हम डबल क्लिक कर लेंगे तब क्या होगा, it is use to open an document. जब भी कोई डॉक्यूमेंट हमें ओपन करना है, कोई प्रोग्राम ओपन करना है माउस से, ठीक है, थ्रू माउस, तो हम वहां पे लेफ्ट के दो क्लिक कर लेंगे, लेकिन जल्दी जल्दी, ठीक है, मतलब ऐसे क्लिक क्लिक, ठीक है, इस तरह से हमने डबल क्लिक की तो हमारा डॉक्यूमेंट जो है, प्रोग्राम जो है वो ओपन होगा। तो देखिए मतलब किस तरह से माउस से हम काम करते हैं। क्या होता है, पॉइंटर से ही हम काम करते हैं, पॉइंटर की लोकेशन को ही हम एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट करते हैं, ठीक है, कर्सर मूवमेंट करता है माउस, इसीलिए पॉइंटिंग डिवाइस है। कल भी बताया, जिस डिवाइस के जरिए आप स्क्रीन पर डायरेक्ट काम कर सकते हो, ठीक है, छेड़खानी कर सकते हो स्क्रीन पे, स्क्रीन के साथ खेल सकते हो, वो आपके सारे पॉइंटिंग डिवाइस पे आ जाएंगे। हुआ ये डबल क्लिक वाला। अब देखेंगे राइट क्लिक। जब हम माउस की राइट क्लिक पे प्रेस करते हैं तो उस वक्त क्या होता है, it displays the list of commands on the screen. इससे क्या होता है, जब भी आप माउस को देखोगे, जब भी इसकी राइट वाली क्लिक एक बार कर लोगे तो डिफरेंट कमांड्स आते हैं। जैसे कमांड मतलब ओपन, ठीक है, ओपन का आएगा आपको, कॉपी का आएगा, कट कमांड आएगी, डिलीट कमांड आएगी। यानी जब भी आप माउस की राइट क्लिक एक बार कर लोगे तो डिफरेंट कमांड्स आ जाएंगे, फिर उनमें से आप सेलेक्ट कर सकते हो जो भी कमांड आपको चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमने देखा माउस की एक और एक्शन, ड्रैग एंड ड्रॉप, ठीक है, use to move an item on the screen. मैंने पहले ही बताया, फॉर एग्जांपल ये कोई आइटम यहाँ पे है, इसको मुझे स्क्रीन में यहाँ लाना है, तो मैं सिंपली क्या कर लूँगा, कर्सर यहाँ पे लाऊंगा, ठीक है, होल्ड कर लूँगा कुछ टाइम के लिए और ड्रैग कर लूँगा और यहाँ पे रख लूँगा। इस यानी कि ये ईजीली माउस से हम इन चीज़ों को कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो नेक्स्ट पॉइंटिंग डिवाइस हमारा ट्रैक बॉल है। एक बार देख लिया, देख लीजिए आप ट्रैक बॉल कैसा होता है देखने में। ट्रैक बॉल ये रहा आपका ट्रैक बॉल, ट्रैक बॉल ये ये आपका ट्रैक बॉल है, ठीक है। कुछ नहीं होता है, जैसे कि आपका माउस है वैसे ही ट्रैक बॉल है, ठीक है, लेकिन सिर्फ फ़र्क इतनी है कि इसको ये बॉल लगा हुआ होता है ऊपर, ठीक है, इसलिए इसको ट्रैक बॉल बोलते हैं। तो जब ये माउस जैसा है उसका मतलब हम as an alternative use mouse का भी कर सकते हैं, ठीक है, माउस की जगह हम ट्रैक बॉल को भी काम में ला सकते हैं। जी हाँ बिल्कुल, हम इसको ट्रैक बॉल को भी माउस की जगह काम में ला सकते हैं। देखिए किस तरह से, as an alternative to mouse, okay, इसको इन्वेंट किया था क्रैनस्टोन, बेंजिन और लंगस्टॉफ, एफ लंगस्टॉफ, ठीक है। बहुत सोर्सेज में ये मतलब डिफरेंट टाइप्स के हैं कि कोई सोर्स बोलता है कि ये वाला इन्वेंटर है इसका, कोई ये वाला, कोई ये वाला, तो इनमें से कोई भी इन्वेंटर आए तो आप इनमें से तीनों में से एक लिखोगे। अगर तीनों एक साथ आए तो तीनों के तीनों लिखने हैं, ठीक है। चलिए, ये क्या करता है, ये भी कर्सर की मूवमेंट इसको कंट्रोल करता है, ठीक है। माउस की तरह ये भी कर्सर की मूवमेंट इसको कंट्रोल कर सकता है, लेकिन इसका एक स्पेशल फीचर है, इसका एक स्पेशल फीचर है जो हमारे माउस का नहीं है। क्या फीचर है कि ये मूवमेंट कर सकता है 360 डायरेक्शंस पे, यानी कि वो क्या होता है 360 मूवमेंट, 360 डिग्री मूवमेंट क्या होता है, all directions, east west north south, जो भी जहां पे भी मर्जी आप इस बॉल को घुमा सकते हो।
तो जब हम बॉल को घुमा सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल ये है आपका ट्रैक बॉल, ये वाला बॉल, इसको कहीं पे भी आप इस मोमेंट में भी, इस मोमेंट में भी, इस मोमेंट में भी, जिसमें चाहोगे उस मोमेंट पे आप डायरेक्शन कर सकते हो। जब आपने इसको हर एक पॉसिबल डायरेक्शन में मूवमेंट किया, उसका मतलब आपको ये पूरा का पूरा ट्रैक बॉल की मूवमेंट की ज़रूरत नहीं, इस पूरे को हिलाना नहीं है अपनी जगह से, सिर्फ ट्रैक बॉल ऊपर वाले बॉल को ही आपको मूवमेंट करनी है। जैसे कि हम माउस को एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट करते हैं, ठीक है, कर्सर की मूवमेंट के लिए, लेकिन यहाँ पे वो चीज़ ज़रूरत नहीं, इसीलिए मैंने लिखा device movement is not required. Track ball में आपके डिवाइस की फुल मूवमेंट रिक्वायरमेंट नहीं है। अब ये कहाँ पे लगता है? It is generally built in laptops पे, लैपटॉप्स के लिए ये लग, लगता है, ठीक है। और कहाँ कहाँ पे ये इस्तेमाल में लाया जाता है? सी ए डी में लगाया जाता है, ठीक है, यानी computer aided design, computer aided machine, radar में रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग, वहाँ पे हम ट्रैक बॉल को इस्तेमाल में लाते हैं, ठीक है। सोनार में साउंड नेविगेशन रेंजिंग, यहाँ पे आपका ट्रैक बॉल काम में आ सकता है। इसके बाद देखो जॉयस्टिक, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है इसके बारे में। किस तरह पूछा जाता है? अक्सर मैंने देखा है विच ऑफ द फॉलोइंग या कुछ भी वीडियो गेमिंग में मोस्टली किसको इस्तेमाल में लाया जाता है, तो याद रखोगे आज से आप, आपका जॉयस्टिक जो है ये ज़्यादातर आपको वीडियो गेमिंग में मदद करता है, काम में लाया जाता है इसको वीडियो गेमिंग में, ठीक है। देखो एक बार जॉयस्टिक कैसा होता है देखने में, ये आपका जॉयस्टिक है, ठीक है। बस बॉल की जगह मानो आप ऊपर स्टिक जैसा होता है जॉयस्टिक। जॉयस्टिक क्यों बोलते हैं, मैंने आपको पहले ही अभी बताया आपको कि ये गेमिंग में काम आता है। जब गेमिंग में काम आता है मतलब खुशी होती है, जब खुशी हुई मतलब आपका जॉयस्टिक, ठीक है। इस तरह आप चीज़ों को रिलेट करो एक दूसरे के साथ। इसको इन्वेंट किया था राल्फ बियर एंड मिर्क ने, M I R C K, Mirk, Mirk and Ralph Baer. क्या करता है ये भी कंट्रोल करता है कर्सर मूवमेंट इसको, जिस तरह माउस करता है, जिस तरह ट्रैक बॉल करता है, इस तरह ये भी करता है कर्सर की मूवमेंट इसको कंट्रोल। और एक बात, ये भी मूवमेंट करता है 360 डायरेक्शन में, यानी कि 360 डिग्री में करता है ये भी मूवमेंट, मतलब in all movement, in all possible direction, ये भी हर एक डायरेक्शन में मूवमेंट कर सकता है। It is also known as control column, इसको नहीं बोलना, इसको कंट्रोल कॉलम भी बोला जाता है। क्यों कंट्रोल कॉलम बोला जाता है? देखो ये एयरक्राफ्ट में भी लगता है, जैसे कि वो कॉकपिट होता है ना, आगे हमने देखा वो, ठीक है, बहुत सारों ने देखा होगा एयरक्राफ्ट में, मिलिट्री खासकर आप देख रहे होंगे कॉकपिट, कॉकपिट में भी ये लगा हुआ होता है आगे जॉयस्टिक आपका, ठीक है, ये कंट्रोल करता है वहाँ पे भी इसकी मूवमेंट इसको। और सी I D में भी, सी ए यानी कि computer aided design, computer aided machine, वहाँ पे भी ये काम में आता है। ज़्यादातर आपको ये दो चीज़ें याद रखनी है, वीडियो गेमिंग में और एयरक्राफ्ट में। जब एयरक्राफ्ट में काम आया तो कंट्रोल कॉलम भी इसको बोला जाता है, कंट्रोल कॉलम, जॉयस्टिक का दूसरा नाम कंट्रोल कॉलम। अब देख लेंगे हम लाइट पेन।
देखो एक पिक्यूलर इसका जो कैरेक्टरिस्टिक है ना लाइट पेन का, लाइट पेन में फोटो सेल्स होती है, ठीक है, वो आप नीचे देख लेंगे। ये क्या करता है, जो भी आपका टच स्क्रीन नहीं होगा, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ये सी आर टी पे लगता है ज़्यादातर, वो अभी हमें पढ़ने हैं, ठीक है, मॉनिटर के, अ, हमें वो टाइप्स भी पढ़नी है। आप फिलहाल याद रखो, हमारा लाइट पेन अगर कोई टच स्क्रीन नहीं है उसको भी टच स्क्रीन बनाता है लाइट पेन। कैसे बनाता है, कैसे बनाता है वो देखो आप नीचे, ठीक है। It is optical pointing device. Optical pointing device मतलब ये लाइट इनपुट लेता है, लाइट के जरिए काम करता है, लाइट सोर्स के जरिए काम करता है, ठीक है। इसको किसने इन्वेंट किया था? गर्ली ने, ठीक है, बेन गर्ली ने। तो ऑप्टिकल पॉइंटिंग डिवाइस है, ठीक है। Pen contains a photo cell in a small tube, ठीक है, इसमें फोटो सेल्स होती है। जो आपका स्क्रीन होगा यहाँ पे, फॉर एग्जांपल यहाँ पे स्क्रीन होगा, इस पे जो लाइट पड़ती है ना, ये पेन उसी लाइट्स को, मतलब उसी लाइट्स को, उसी लाइट को यूज में लाता है, फिर इसको टच स्क्रीन बनाता है। देखो कैसे बनाता है, it senses the light from the screen. जो भी स्क्रीन से इसको लाइट आती है उसको ये सेंस करता है। When it becomes closer and generate a pulse, जब ये स्क्रीन के बिल्कुल क्लोज आता है, फॉर एग्जांपल ये हुआ आपका स्क्रीन, ये हुआ लाइट पेन, जब यहाँ तक, यही मैं तो दूर लिखा इसको इस तरह, ठीक है, मतलब टच भी नहीं करेगा, अगर टच भी नहीं करेगा स्क्रीन थोड़ा इस, यानी कि जब हम इसको क्लोज लाते हैं तो जब ये इसने सेंस किया इसकी लाइट को, तो ये इमिट करता है पल्सेस को, इस पल्सेस के थ्रू आप स्क्रीन में लिख सकते हो, ठीक है। लाइट पेन का ज़रूरी नहीं आप टच करोगे स्क्रीन, थोड़ा दूर से भी रखोगे ना तो ये काम कर लेगा, क्योंकि ये लाइट पे काम करता है, ठीक है, स्क्रीन पे नहीं, लाइट, स्क्रीन की लाइट पे काम करता है और पल्स को वहां से जनरेट करता है। तो अब टच स्क्रीन इसको, यानी कि अगर टच स्क्रीन भी नहीं हो तो उसको भी टच स्क्रीन बनाता है। जनरली किस तरह, किस में ये यूज़ होता है, यूज्ड फॉर ड्राइंग, ग्राफिक्स या मेनू सिलेक्शन में, ठीक है, इन चीज़ों में आपका लाइट पेन इस्तेमाल होता है। अब क्या है मेन पॉइंट यहाँ पे, लाइट पेन, लाइट पेन क्या करता है, जो टच स्क्रीन नहीं होगा उस स्क्रीन को भी टच स्क्रीन बनाता है। कैसे बनाता है, स्क्रीन की लाइट को यूज़ करता है, स्क्रीन की लाइट को सेंस करता है, फिर पल्सेस को इमिट करता है, जनरेट करता है पल्सेस को, उसी पल्सेस के थ्रू हम इनपुट दे सकते हैं स्क्रीन को, ओके। और ऑप्टिकल पॉइंटिंग डिवाइसेस है, वही ऑप्टिकल पॉइंटिंग डिवाइस क्योंकि ये लाइट इनपुट लेता है, ओके। आई होप आपको ये भी समझ आया होगा। ये बहुत मतलब बहुत आसान भी है समझने में, बहुत मुश्किल भी है समझने में। आसान इसलिए कि आप अगर एक बार इनको अच्छे से इनका काम जान लोगे ना, एक बार देख लोगे ना, तो आपको बिल्कुल इनकी फंक्शनिंग समझ आ जाएगी। मुश्किल इसलिए है कि आपको मिक्स अप नहीं करना है। हाँ, लाइट पेन और स्टाइलस में आपको कंफ्यूजन होगा, वो अभी मैं आपको दूर करवाऊंगा, क्योंकि दोनों पेन शेप्ड है। स्टाइलस में क्या मेन है वो नीचे स्टाइलस में ही पढ़ लेंगे, ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए अब आए हम टच स्क्रीन पे। कल भी बताया मैंने, टच स्क्रीन हमारा इनपुट डिवाइस भी है और आउटपुट डिवाइस भी है, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए, दो, दोनों है, ये ड्यूअल डिवाइसेस में आएगा। टच स्क्रीन ड्यूअल डिवाइस में आएगा। पॉइंटिंग डिवाइस में इसलिए क्योंकि इसके थ्रू हम डायरेक्टली स्क्रीन के साथ छेड़ सकते हैं, स्क्रीन के साथ खेल सकते हैं, जो चाहे हम स्क्रीन में कर सकते हैं, क्योंकि ये टच स्क्रीन है, इसीलिए इनपुट डिवाइस भी है ये, ठीक है। और कल भी बताया मैंने, जहां पे आप स्क्रीन को देखोगे मतलब वो डेफिनेटली आपका आउटपुट डिवाइस है, ठीक है, वो डेफिनेटली आपका आउटपुट डिवाइस है। तो हम देखो इस वक्त मैं जो यूज़ कर रहा हूँ मोबाइल का टच स्क्रीन, ठीक है, इस पे आपको टेन, आपको खुद समझ लोगे आप टच स्क्रीन क्या होता है, किसने इसको इन्वेंट किया, ए जॉनसन ने, ई ए जॉनसन ने। क्या होता है, या तो हम फिंगर से इसको काम कर सकते हैं या स्टाइलस से। स्टाइलस से क्यों, क्योंकि स्टाइलस पेन जैसा होता है, तो मोस्ट एक्यूरेटली थोड़ा एक्यूरेसी लाने के लिए, जैसे मैंने लिखा यहाँ पे T O U C H touch, वो एक्यूरेट लिखता है, ठीक है, मुझे थोड़ा इधर उधर लिख जाता है फिंगर से, लेकिन टच पेन से आप स्टाइलस से आप एक्यूरेट इसको लिख सकते हो। तो क्या है टच स्क्रीन हमारा इनपुट डिवाइस भी आउटपुट डिवाइस भी, और ये किस पे काम करता है, इंफ्रारेड बीम्स पे, ठीक, ठीक है, टच स्क्रीन जो है इंफ्रारेड बीम्स पे काम करता है। इसकी एक एबिलिटी होती है, क्या एबिलिटी होती है, it interact directly with the display, typically indicate the presence of touch screen, यानी कि वो एबिलिटी जो डायरेक्टली यूजर को इंटरेक्ट करती है, interact directly with the display, display के साथ इंटरेक्ट करती है, इस वाली एबिलिटी को हम बोलते हैं कि इस पे टच स्क्रीन है, ठीक है। Generally user in mobiles, mobiles में काम में आता है। ओके, आज हर एक के पास हम देखते हैं फिंगर टच मोबाइल, इसीलिए बोलते हैं। क्यों फिंगर टच, क्योंकि टच स्क्रीन है इसका, हम फिंगर से भी टच कर सकते हैं, स्टाइलस से भी टच कर सकते हैं। एटीएम में भी हम देख रहे हैं कि फिंगर टच है वहाँ पे भी, ठीक है। तो टच स्क्रीन बड़े बड़े मार्केट्स में, सुपर मार्केट्स में भी टच स्क्रीन होता है। अब आएंगे हम स्टाइलस पे। क्या होता है स्टाइलस? स्टाइलस भी आपका पेन होता है, जैसे लाइट पेन है वैसे स्टाइलस भी पेन है, ठीक है। लेकिन फर्क सिर्फ ये है, आपका जो लाइट पेन है वो ऑप्टिकल पेन है, वो लाइट को यूज करता है इनपुट, ठीक है। लेकिन स्टाइलस में वो कैपेसिटी नहीं है कि वो स्क्रीन को, जो मतलब जो नॉन टच स्क्रीन होगा, ठीक है, जो टच स्क्रीन नहीं होगा उसको ये कन्वर्ट नहीं कर सकता टच स्क्रीन में, ठीक है। ये सिर्फ काम करता है टच स्क्रीन पे, जिसका टच स्क्रीन होगा उस पे स्टाइलस काम कर सकता है। जैसे हम फिंगर में काम कर सकते हैं, हमारे फिंगर सिर्फ टच स्क्रीन में काम कर सकती है, नॉन टच स्क्रीन पे हमारे फिंगर काम नहीं कर सकती है, ठीक है। इसी तरह स्टाइलस भी है। तो इसको इन्वेंट किया था योक्यो होरी एंड टॉम टॉम डिमंड, ठीक है।
इस पे क्या होता है, कंडक्टर होता है, स्क्रीन सेंसिटिव मटेरियल लगा होता है इसकी निब पे, आगे इसकी निब पे जो होता है, ठीक है। अब देख लेंगे टच पैड और ट्रैक पैड। टच पैड या दूसरा नाम इसका ट्रैक पैड, इसको ट्रैक पैड भी बोला जाता है, टच पैड भी बोला जाता है। हम सब इसको जानते होंगे। लैपटॉप में जो इस तरह का आप देख रहे हो जिससे हम मूवमेंट्स करते हैं कर्सर की, उसको हम टच पैड बोलते हैं, ठीक है। यहाँ से होते हैं ना कीज़ वगैरह वो आपके लैपटॉप पे, लेकिन लास्ट पे नीचे हुआ हो, बॉटम पे क्या होता है, टच पैड, इसको ट्रैक पैड भी बोला जाता है, ठीक है। इसको किसने इन्वेंट किया, इसको इन्वेंट किया जॉर्ज जरफीड ने। एक बार मैं आपको टच पैड दिखा रहा हूँ कैसा होता है। देखिए ये टच पैड है, लाइट पेन हमने नहीं देखा शायद, ये लाइट पेन है और ये टच पैड है। लैपटॉप में भी आप देखोगे इस तरह से आपका टच पैड लगा हुआ होता है, तो ठीक है ना। अब क्या देखा आपने कि टच पैड क्या होता है, एक सरफेस ही होती है, स्पेशलाइज्ड सरफेस होती है जिसके थ्रू हम कर्सर की मूवमेंट्स कर सकते हैं, ठीक है। और ये कहाँ पे होता है, कॉमन फीचर ऑफ लैपटॉप्स में हम देख रहे हैं, पीडीए में पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट या हैंड हेल्ड पीसी, उनमें भी हम टच स्क्रीन को, सॉरी टच पैड को देख देखते हैं, वहाँ पे भी टच पैड होता है, ठीक है। अब और एक बात है डिजिटाइजर। डिजिटाइजर क्या होता है, it is also known as graphic tablet. इन चीज़ों को याद रखो, ठीक है। मैं भी यहाँ पे आएंगे, डिजिटाइजर का दूसरा नाम क्या है या ग्राफिक टैबलेट का दूसरा नाम क्या है। इसको ग्राफिक टैबलेट भी बोला जाता है, ड्राइंग पैड भी बोला जाता है, डिजिटल पेन टैबलेट, ठीक है, या डिजिटल आर्ट बोर्ड बोला जाता है। क्या होता है डिजिटाइजर में, एक स्टाइलस होता है और पेड होता है, बस, यानी कि पेड क्या मतलब टच पे पेड, ठीक है ना। स्टाइलस प्लस पेड बनाता है आपका डिजिटाइजर, ठीक है। ये यूज़ होता है ड्राइंग्स के लिए या टीचिंग के लिए, ठीक है। यहाँ पे टीचिंग है, ठीक है, टीचिंग्स के लिए ये यूज़ होता है स्टाइलस आपका, सॉरी डिजिटाइजर, ठीक है। डिजिटाइजर इस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है। स्टाइलस प्लस पेड, इस वक्त इसकी डायग्राम अवेलेबल नहीं हुई, वरना मैं दिखाता आपको कैसा होता है ये आपका डिजिटाइजर। अब देख लेंगे हम इंटरैक्टिव व्हाइट बोर्ड। कल भी हमने देखा इंटरैक्टिव व्हाइट बोर्ड क्या होता है। ये जब व्हाइट बोर्ड हमने देखा, ये इनपुट डिवाइस भी है, आउटपुट डिवाइस भी है। तो क्या मतलब हुआ, मतलब इस पे इनपुट भी देते हैं और आउटपुट भी ये वहां से हमें देता है। यही डिवाइस, यही डिवाइस इंटरैक्टिव व्हाइट बोर्ड। इसका दूसरा नाम है स्मार्ट बोर्ड। इसको स्मार्ट बोर्ड भी बोला जाता है, इंटरैक्टिव व्हाइट बोर्ड भी बोला जाता है, या I W B interactive white board, ठीक है। क्या होता है इंटरैक्टिव व्हाइट बोर्ड? एक बड़ा सा स्क्रीन होता है, लेकिन टच स्क्रीन। जब स्क्रीन होता है मतलब आउटपुट डिवाइस, और जब मैंने बोला टच स्क्रीन मतलब इनपुट डिवाइस, और जब मैंने टच बोला मतलब Pointing device, मतलब आप स्क्रीन को डायरेक्टली टच कर सकते हो, स्क्रीन को डायरेक्टली स्क्रीन के ऊपर आप छेड़ सकते हो, खेल सकते हो, ठीक है।
अब ये कहाँ किसके लिए इस्तेमाल होता है? आज हम देख रहे हैं जो ऑनलाइन क्लासेस होती है, स्मार्ट बड़े बड़े स्मार्ट बोर्ड्स होते हैं, तो ऑब्वियसली बात है ये टीचिंग पर्पस के लिए इस्तेमाल होगा, ठीक है। ड्राइंग्स के लिए भी इस्तेमाल होता है। इसको इन्वेंट किया था मार्टिन ने, मार्टिन एंड नैन्सी नॉल्टन ने, ठीक है। और कल मैंने आई गेज का आपको नहीं बता, आई ट्रैकर का नहीं बताया, इसको गेज इंटरेक्शन भी बोला जाता है। इसमें क्या होता है, क्या स्पेशलिटी है इस पे, इस पे हम कंप्यूटर को टच कर सकते हैं, सॉरी कंप्यूटर के ऊपर इंटरेक्शन कर सकते हैं, कंप्यूटर के ऊपर काम कर सकते हैं विदाउट टच। अब तक हमने देखा माउस पे भी हमें टच करना है, टच स्क्रीन पे भी हमें टच तो करना ही करना है, लेकिन एक ऐसा ट्रैकर, एक ऐसा डिवाइस जिसके थ्रू हम काम करेंगे कंप्यूटर के ऊपर, कंप्यूटर से इंटरेक्शन कर लेंगे बट विदाउट टच, कंप्यूटर को टच करने के बगैर हम इसके ऊपर इंटरेक्ट कर लेंगे, इसके ऊपर काम कर लेंगे। तो ये कैसे पॉसिबल है? ये आई ट्रैकर के थ्रू पॉसिबल है, ठीक है। आई ट्रैकर के थ्रू हम इसके ऊपर काम कर सकते हैं, ठीक है। ये इनपुट जो है इनपुट देता है थ्रू आई मूवमेंट, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई फाइल है, मैं दो तीन मिनट दो तीन सेकंड इसके ऊपर आई ट्रैकर के थ्रू अगर देख लूँगा ना तो ऑब्वियसली ये समझ जाता है, ठीक है। यही इनपुट होता है, गेज बोलते हैं, यानी कि गेज हुआ किसी चीज़ की तरफ देखना, ठीक है, देखना। तो आई ट्रैकर क्या होता है, आईज के थ्रू हम इंटरेक्शन करते हैं कंप्यूटर के साथ, तो विदाउट टच ये काम करता है, ठीक है। Thank you very much. आज हमने देखा पॉइंटिंग डिवाइस, कल लेके आऊंगा मैं नॉन पॉइंटिंग डिवाइस। कीबोर्ड देख लोगे, उस पर हमें टाइप्स भी पढ़ने हैं थोड़ा, ठीक है, तो उसके कीज़ की वो फंक्शन भी पढ़ने हैं, तो इसमें आपको लेक्चर्स लगेंगे। मैं कोशिश कर रहा हूँ जल्दी से जल्द ख़त्म करूँगा, लेकिन इतनी जल्दी भी नहीं करूँगा कि आप लोगों को समझ नहीं आएगा। दोनों एक साथ में चलाऊँगा, आपको समझ भी आएगा, आपका सिलेबस भी अंडर कंसिडरेशन है मुझे। Thank you very much. मुझे पता है जहाँ तेज़ जाना है वहाँ मुझे पता है, जहाँ आहिस्ता आहिस्ता पढ़ाना है, समझाना है, ठीक है। खासकर ये कंफ्यूजिंग पोर्शन है, कंफ्यूजिंग पोर्शन है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे थोड़ा हम एहतियात ही बरत लेंगे। Thank you very much.